Hello friends, welcome to my channel, this is me Swati. कैसे हैं आप लोग? Very good morning from Germany. I hope आप लोग अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। तो भाई छुटकन्नी जिज्जी ने फाइनली अपना रूप दिखाया। हम लोग बहुत टाइम से बोलते जा रहे थे कि नहीं नहीं बदली है जिज्जी, ठीक है। तो कल कहीं ना कहीं फाइनली जब वो आई और इन्होंने जो 48 मिनट्स का वीडियो बनाया, ठीक है, और लोगों को बोला तो यही जा रहा था, सामने वाली पार्टी पर टॉन्ट किए जा रहे थे, भाई इधर रिएक्शन इधर रिएक्शन, ड्रामे कर रहे हैं, इमोशंस उस टाइम क्यों नहीं आए, उस टाइम क्यों नहीं रोए, ठीक है। तो छुटकन्नी जीजी आई और कितना जहर उन्होंने उगला है, और वो भी उस दिन जिस दिन इनके पेपर वाले हस्बैंड यानी कि ankushagnihotri का बर्थडे था। यस फ्रेंड्स, कल 26 थी, कल इनका बर्थडे था। आप ये देखिए कि सब कुछ बोल बाल के, यूट्यूब पे कंटेंट छाप के, डॉलर बना के, अब ऊपर रौनकें लगवानी है। भैया अपने घर का मायके, अब अपने मायके का घर बनवा रही हैं जिज्जी, लेकिन इनको इतनी भी शर्म नहीं आई। रात में Instagram पे इन्होंने अपने पति को विश किया है, बर्थडे विशेस दी हैं। So friends, welcome to my channel, this is me Swati. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग मज़े में होंगे। और देखो जिज्जी ने कल दिखा दिया अपना असली रूप कि मैं नहीं बदली हूँ। खैर जिज्जी ने कुछ शर्तें रख दी, ठीक है, लास्ट में वीडियो के एंड में, और शर्तों में ये था कि हम लोग रहेंगे नो इंटरफेरेंस, ऊपर फर्स्ट फ्लोर बनवाओ अपने घर में, और मैं, आप और बेबी हंसी खुशी वहाँ रहेंगे, हैप्पी हैप्पी फैमिली। और नीचे आप जो लेडीज़ है ना, जो भी आए वहीं पे आए, नो इंटरफेरेंस, मतलब ऊपर वो लोग इंटरफेयर ना करें, नीचे मैं इंटरफेयर ना करें, आपकी मर्जी ऊपर नीचे आओ या ना आओ। अब देखिए यहाँ पे एक सीनियर सिटीजन है, एक ही घर पे मेंबर है अंकुश की मदर, जो कंचन है, वो कभी-कभी आना होता है उनका। अगर हम सोचें एक मदर के साथ इतनी प्रॉब्लम क्यों है, मदर जो हमेशा से इनके साथ खड़ी रही, आज इतनी इनकी नज़रों में खटकती है वो मदर, और वो मदर जो शुगर पेशेंट है, ठीक है, जो सीनियर सिटीजन है, उनको कैसे वो अकेले छोड़ दे। भाई आंटी की भी आप लोगों को पता है तबीयत खराब रहती है। अब मुझे लग रहा है यही सारी चीज़ें हमें आने वाले टाइम पे छुटकन्नी जिज्जी, तुमने बोला कि अलग हम लोग रहेंगे, तो तुम्हारा भाई बग्गा मामा गुड न्यूज़ गुड न्यूज़ कर रहा है अपनी वीडियो में दोस्तों। हाँ खैर उसको भी पता है। और जिज्जी तुम कह रही थी कि मेरे बग्गे को, मेरे भाई को बहुत इंपॉर्टेंट काम था, हमें जाना था यहाँ से, है ना। जब मैं फटाफट मैंने सामान उठाया, उसने बच्चे को उठाया और अंकुश ने करी बदतमीजी, जो तुमने इतना फोकस इस पॉइंट को जो तुमने कल अपनी वीडियो में बार बार बोला था, तो फ्रेंड्स आप सोचिए वो कितने दिनों बाद अपने बच्चे से मिलने गया था, ठीक है। उसके पास कुछ टाइम था, उसमें भी ये लोग जल्दी चलो जल्दी चलो हमें जाना है, और वहाँ पे मजदूर लगे हुए हैं। सोचिए उस, उस टाइम कोई भी होता, कोई भी अगर फादर होता है, अगर तुम इसकी जगह होती तुम तो पता नहीं क्या से क्या कर देती जिज्जी, तुम तो सही में क्या से क्या रूप ले आती। लेकिन उसने बोला तो इनको वो बदतमीजी लगी, हाँ उस चीज़ का भी जिक्र किया। मतलब वहाँ पे सब कुछ ना ज़बरदस्ती हक किया गया, ना ज़बरदस्ती फ़ोटोज़ वीडियोज़ बनाई गई, लेकिन उसमें भी जिज्जी ने पॉइंट्स ढूंढ ही लिए सामने वाली पार्टी को, यानी पेपर वाले हस्बैंड को बदनाम करने के, है ना। तो शर्तें रखी गई, ऊपर का घर बनाओ, बनवाओ फ़र्स्ट फ्लोर वहाँ पे रहेंगे। लेकिन जिज्जी मुझे ये समझ नहीं आया, तुम जो ये जिस इंसान को कह रही हो कि वो नीचे रहे, है ना, कोई इंटरफेरेंस ना हो, और फ़र्स्ट फ्लोर बनवाने के लिए कह रही हो, वो तुम उसी इंसान के घर पे कह रही हो, यानी कि उस घर पे वो जो घर है वो अंकुश का नहीं है, वो घर है अंकुश की माँ का। भैया उनका हक है वो ऊपर रहे नीचे रहे, और उन्हीं उन्हीं के हिसाब से वो तुम्हें ऊपर रखेंगी। अगर उनका मन नहीं होगा तो तुम्हें नहीं रखेंगी वो ऊपर, और तुम उसी इंसान को मना कर रही हो। तुम्हारे हिसाब से वो नीचे रहें और कोई कोई भी मतलब लेना देना ना हो, तो ऐसे कैसे? और भैया जब इतना तुम जहर कल बोल गई, इतना सब कुछ बोल गई हो, फिर तुम इतनी बेशरम औरत हो कि Instagram पे विश भी कर रही हो जाके बर्थडे का, हाँ, और बर्थडे विशेस दे रही हो, और साथ साथ भैया लोग परेशान हैं कि इतना कुछ जहर बोल के और लास्ट में कहती हैं कि मैं घर बसाना चाहती हूँ, मैं अपनी तरफ से हर चीज़ करूँगी। तो जिज्जी ऐसे कौन करता है? अगर घर बसा बसाने वाली औरतें होती हैं तो वो माफ़ी मांगती है अपने करने की। उन्होंने हाँ, सबने सोशल मीडिया पे देखा है, ठीक है, कितनी गंद मचाई है आपने पुराने टाइम पे लाइफ में आके जो गालियाँ दी हैं, जो अपनी ननद को बोला है कि आ, जिसने मेरा घर तोड़ा मैं उसको छड्डूंगी नहीं, है मैं दस बच्चे पाल सकती हूँ, ये सब ये सब। तो जिज्जी ये क्या है? मतलब थूक के चाटने वाली बात है। देखो तुम्हारे ही सब्सक्राइबर्स बोल रहे हैं। और आज भी एक कमेंट आया दोस्तों, जो लोग कह रहे हैं भैया जिज्जी क्या हुआ, जिज्जी ने तो पिन भी कर दिया एक कमेंट जिसमें वो साफ साफ कह रही है कि भैया अपने घर पर कान्हा जी को, she deserves a better life, now it's depend on you, you want, your wife wants to be with you, your mom will understand, she is also a good lady, go ahead, give this comment. अब ये पता चल गया she deserves, now it's depend on you, वो तुम्हारे साथ रहना चाहती है, give this comment so many likes, है ना। प्रीति ने क्लियर किया है she wants to live with you, मतलब साफ साफ बोल रही है कि तुम्हारी माँ के साथ नहीं रहना चाहती है। तो भैया ये तो अंकुश उसकी फैमिली पर डिपेंड करता है। हाँ आप लोग आते हो जिज्जी हमें पिन भी कर रही है खुशी खुशी। एक ने लिखा है इतना कुछ उसके बारे में बुरा बोल रहे हो और फिर ऊपर से बोल रहे हो कि उसके साथ घर बसाना है, भैया ये सोचने वाली बात है। मतलब वो उसकी दादी ने वंश बोला था, दादी को आंटी बना दिया गया, जो ननद आई उनको लेडी बना दिया गया। अब वंश के नाम पे उन्होंने वंश बोल दिया, भाई उनका वंश है, उनका एकमात्र बेटा है अंकुश, उसी का बच्चा है सिद्धार्थ। तो उसको बोल रही हो कि बहू से ही तो आया है वंश, है ना। और बहू, भैया मुझे समझ नहीं आता, वहाँ आंटी यहाँ बहू, तो तुम आंटी बहू बोल रही हो तो उनको सासू माँ बोलो, सासू माँ बोलने में क्या दिक्कत हो रही है जिज्जी? और उसने सब लोग ये कह रहे हैं कि उसने जेंट्स बोला, तो भाई वहाँ पे उसके चैनल पे दो दो स्ट्राइक डाल रखी है, ठीक है। इस टाइम अगर वो गलती से भी नाम ले ले और ये लोगों का कुछ पता नहीं, ये लोग स्ट्राइक दे दे, है ना, तो उसने उस वे में बोला था। लेकिन जिज्जी को ये भी बात खटकी और कह रही है कि यूट्यूब पे मुझे इस तरह से बोला गया, किसी जेंट्स के साथ आई थी, है ना, मैंने तो फिर भी आंटी बोला है। तो जिज्जी थोड़ा सोच लो, अगर वो उसका भाई भाई उसने किसी गलत उसमें नहीं बोला इंटेंशंस में, वो किसी के साथ आई थी, अब वो क्या बोलता, किसी आ, उसके नाम लेके बोलता। हाँ फिर तुम लोग दे देती, तुमने करा है ना पुराने टाइम पे भैया, उसको तो कहते हैं ना कि आराम आराम से रुक रुक के अपना पाँव रखना पड़ेगा। और जिज्जी ने कल बहुत सारी चीज़ें, जिज्जी कह रही थी कल लास्ट वीडियो में मैंने जोड़ने की बात करी और पॉजिटिव मोड पर मैंने एंड करी थी, लेकिन रिस्पॉन्स हार्ट ब्रेकिंग था, रिस्पॉन्स हार्ट ब्रेकिंग था। जिज्जी कह रही है कि मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था, तो जिज्जी क्या एक्सपेक्ट करके बैठी थी तुम? हाँ मतलब इतना कुछ करके अपने चैनल से इतना गंद बुलवा के कैरेक्टर पे तुम उस बुढ़ी औरत, वो जो सीनियर सिटीजन है, जो पेशेंट है शुगर, उसका तक तुमने कैरेक्टर के बारे में क्या क्या नहीं बुलवाया, रिश्तेदारों के बारे में उसकी और अंकुश की बहन के लिए तुमने क्या से क्या नहीं बुलवाया, उसका ये था ये था ये था, तुम्हें शर्म नहीं आई। और तो और देखिए जनाब, इस औरत की जेलसी इतनी है कि उस छोटे से बच्चे यानी कि अन्वित, अन्वित से भी चिढ़ रही थी, ठीक है, कि हम मेरे बच्चे से तो वो मिल ही नहीं रहे थे, वो दोनों लेडीज़ अपने ही बच्चे में बिजी थी। उन दोनों लेडीज़ से इतनी प्रॉब्लम थी भैया कि अगली बार आओ तो विजिटेशन राइट सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे लिए है, है ना। तुम अगर अकेले आते तो तुम बात कर पाते, पापा मम्मा बेबी साथ में टाइम स्पेंड कर पाते, लेकिन तुम उन लेडीज़ के साथ क्यों आए? हम्म, तुम दादी के साथ क्यों आए? तुम बुआ के पास साथ क्यों आए? अरे जिज्जी तुम अपने वकील के साथ आ सकती हो। हाँ मतलब वकील को बिठा रखा था कि सब कुछ ऑब्जर्व करो और कुछ भी ये गलत करे। जिज्जी कह रही थी हम तो वेट कर रहे थे ये कुछ गलत करे, हम फटाफट हमारा जो वकील है ऑब्जर्व करे। तो भैया उसको अकेले कैसे वो आने देते उसकी माँ और बहन, क्योंकि तुम ही ऐसे लोग हो। जब वो रिश्तेदारों के आ गया था सामने से रोड पे जिज्जी, तुमने उस पर एलिगेशन लगा दिया कि हमें आंखें दिखाई, ड्रिंक करके आया, म्यूजिक चला रखा था, हमारी जान को खतरा, ये खतरा वो खतरा। हाँ अब उन्हीं लोगों से जिन लोगों से जान का खतरा, उनके घर जाने को तैयार हो जिज्जी। जिज्जी not acceptable, मुझे समझ नहीं आ रहा ये लॉजिक का है भाई। टरू वालों है ना, टरू वालों के लिए तो खैर वो तो कुछ भी जिज्जी बोलेंगी उनकी बातों में हाँ में हाँ करते हैं। खैर इस चीज़ को बताना जिज्जी आप हैं कि वही लोग कैसे अपने बेटे को छोड़ देते भाई, कल को तुम कुछ भी इल्ज़ाम लगा देती, कुछ भी ब्लेम लगा सकती थी तुम, क्योंकि तुम्हारा रिकॉर्ड है भैया, तुमने ये सब हरकतें करी हैं, ठीक है। वंश से मिलने जा रही हूँ, बहू के बिना आपका वंश आ गया। और जिज्जी ने फिर से वही सब चीज़ें जो गंद पाती है ना जिज्जी हमेशा से पुरानी चीज़ों पे, पुरानी ही चीज़ें जिज्जी ने खो दी हैं इस वीडियो में। बाद में बोल रही कि I am happy कि आपने एटलीस्ट उसको बोला तो सही, वंश आपने एक्सेप्ट तो किया, वरना पहले तो ये पिच्छू से लेकर आई, पिच्छू से लेकर आई, बहू को जानवर की तरह ट्रीट करते हो। और जिज्जी ने मतलब ये पिच्छू से लेकर आई, आप सोचिए इस चीज़ को कितना हाईलाइट किया, जबकि अंकुश ने अपनी वीडियो में मेरे ख्याल से सौ दो सौ बार ये चीज़ बता दी है कि एक नॉर्मल वे में बोला था कि बच्चे को बिल्कुल दादी को नहीं देती थी, ठीक है, बाथरूम तक में खुद लेके जाती थी। इसका इतना वो था नेचर खराब कि बिल्कुल दादी के पास ना जाए बच्चा, दादी को तरसाया जाता था। तो दादी ने बोल दिया भाई इस पे हमारा भी हक है, कोई तो अपने पीछे घर से थोड़ी लेकर आई है, हाँ जो तू इस पे इतना वो करती है। तो ऑफकोर्स हर कोई बोलेगा, हर कोई बोलेगा, भाई ये तो बहुत इस चीज़ को लेकिन किस तरह से गलत एंगल दे के बोला गया सोशल मीडिया पे, वो हम सबने भी देखा है। फिर बार बार जो ये पैसों की भूख नहीं है, जिज्जी कह रही थी, पैसों की भूख हम हमें आपकी दिखती है कि किस तरह लोगों को व्यूअर्स को सब्सक्राइबर्स को पागल बना के, ठीक है आ, बोल के कि चैनल टर्मिनेट होने वाला है, ये मेरा दूसरा चैनल है live life with me will live life with Chhutkanni Jijji. दो चैनल खड़े कर दिए गए हैं मोनेटाइज हो गए हैं ऐड भी चल रहे हैं। पहले बोला जा रहा था डिलीट होगा। वार्निंग आई है टर्मिनेशन मेल आया है, सात दिन में चला जाएगा ताकि लोग वहाँ पे कर लें। पैसों की भूख आपकी है, ठीक है? आप बोल रहे हो ना कि पैसों की भूख उसको है तो पैसों की भूख आपको नहीं है। ये जो आपने फोर्टी एट मिनट्स का जिज्जी क्या ये नशा करके बनाया तुमने वीडियो? तुम्हें दिख नहीं रहा तुमने कितना बड़ा वीडियो बना दिया है? इतनी, इतना जहर उगला है हर स्टेटमेंट पे। उन दोनों लेडीज़ के लिए उस छोटे से बच्चे को तक नहीं बख्शा जिज्जी, तुमने तो शर्म कर लो तुम, ठीक है? फ़र्स्ट मीटिंग में ही जिज्जी परेशान थी कि इतने लोगों को क्यों लेकर आया है, बहुत अनकंफर्टेबल लगता है और कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ें बोला, बोली गई हैं कि मैं बच्चे के सामने ड्रामा नहीं करना चाहता, इतने में सिड सहम गया। मतलब जिस तरह से अंकुश ने वहाँ पे इस चीज़ को पॉइंट किया, भैया वो उसकी जगह कोई भी होता, तुम एकदम से जैसे जाने पे तुम लोग हुए, है ना, कि चलो चलो अब घर चलते हैं। तो ऑफ़ कोर्स उसने इस वे में बोला, लेकिन इस चीज़ को भी सोशल मीडिया पे कैसे हाईलाइट किया कि बच्चा सहम गया, ठीक है। और जब जान वो मैंने उसने वो बदतमीज़ी करी, सब बच्चे में ही, सब उस बच्चे में ही बिज़ी थे, उस बच्चे मतलब अन्वित में ही बिज़ी थे, तो फिर सिड से इंटरेक्ट कैसे करते। जब शगुन देने का टाइम आया तब भी जिज्जी ने शगुन को कहते हैं ना कि एक ब्लेसिंग्स होती हैं जो हमारे बड़े बूढ़े हमें ब्लेस शगुन के नाम पे दादी है ना, नानी दादी नाना चा देते हैं दादी बाबा, तो वो एक शगुन एक ब्लेसिंग्स के तौर पे लेते हैं। लेकिन यहाँ भी जिज्जी उस शगुन को भी गंदा बोलने में पीछे नहीं छूटी। खैरी वो शगुन भी क्या है, माँ के दिए हुए पैसे ही है, है ना, और मतलब माँ की ही अर्निंग है, माँ का ही बिजनेस है जो आप लोग वो कर रहे हो। और इसी बीच जिज्जी ने बहुत बोला कि बच्चा सहम गया था, इन्होंने हक करने की कोशिश करी लेकिन उसने हक नहीं किया। इन्होंने जब सामान देने की बात आई तो अपने एडवोकेट्स को कॉल किया गया, ठीक है। एडवोकेट ने कहा भाई सामान तुम ले सकती हो। फिर जिज्जी वॉज लाइक कि मैंने सेकंड एडवोकेट को कॉल किया, उनको उससे कंफर्म नहीं हुआ, जब उस एडवोकेट ने उनको सेकंड एडवोकेट को फ़ोन करना पड़ा, ठीक है। और बार बार इस चीज़ को बोलना कि हाँ हाँ सामान चलो टॉफ़ी थी, थोड़े खिलौने थे, उस चीज़ का भी फिर से मजाक उड़ाया था ही क्या, बिस्किट के पैकेट, टॉफ़ी है ना, जो हम खिलाते नहीं। खैर तुम्हारी ही वीडियोस में हमने कई बार टॉफ़ी टॉफ़ी करते हुए देखा है जिज्जी। जेम्स टॉफ़ी नहीं होती, जेम्स चॉकलेट होती है जिज्जी, वो तो फिर भी जेली लेकर आया था, है ना। माँ के नाम से ही अर्निंग कर रहे हैं, बिजनेस चला रहे हैं, वैसे भी मतलब इन अपना अपना नाम फिर से मतलब इनके हिसाब से कि हमारे ही नाम से वो कर रहे हैं, उसकी कोई अपनी मेहनत ही नहीं है, हम्म? जबकि ये खुद नेपोटिज्म के प्रोडक्ट्स है।
और मेरी किसी से कोई बात नहीं हुई, मेरे हस्बैंड से ही बात हुई। लास्ट में जो इन्होंने शर्तें रख दी दोस्तों कि अलग रहेंगे, इन शर्तों पे तो मैं भैया पहले तो ये बोलना चाहती हूँ कि तुमने अपने मायके का घर बनवाया, तुमने एक ससुराल सास टॉपिक ले लेके इतनी तुमने कंट्रोवर्सीज चलाई, पति के नाम से इतना कमाया इतना कमाया, और जो तुमने झूठ बोले कि दो साल तक हम लोगों ने तो कुछ नहीं दिखाया, है ना? और इन, इसने पहले इनसे ही दिखाया, और मैं सातवें महीने में मायके क्यों नहीं गई, इस चीज़ को भी जिज्जी ने आज अलग ही मतलब ट्विस्ट कर दिया कि इसकी सिस्टर ने कहा था कि अगर ये जाएगी तो हमें तेरी भी विदाई करनी पड़ेगी। अच्छा तू यहीं पे बैठ के वीडियोस बना, ठीक है? मेरी फिर फ़ोटो को इन्होंने अपने घर में काला किया हुआ है, घर पर मुझसे एलर्जी है, बच्चे से एलर्जी है। मेन इशू बच्चे के साथ वीडियो बनाने की है। इनको ये है कि ये वीडियो बनाएँगे, फ़ोटो डालेंगे और इनको सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया पे फ़ोटोज़ वीडियोस डाल के यूट्यूब पे अर्निंग करनी है। तो जिज्जी ये राइट्स फादर का भी है। अगर तुम इतने टाइम तक अर्निंग कर चुकी हो, इवन तुम्हारी पूरी फैमिली अर्न कर चुकी है, तो वो राइट वो भी उसका भी है और वो डेफिनेटली कभी ना कभी उसको कोर्ट राइट दे देगा। फिर तुम कुछ नहीं कर पाओगी जिज्जी, है ना, क्योंकि वो फादर है और बच्चे का भला बुरा वो भी सोचता है। तो तुमने कहा था ना कि कैमरा फ्री लाइफ और वो सब वो सब, तो वो उसको भी सोचता है वो, और जितना वो दिखा सकता है उसकी एज अ मेमोरी तो वो ले सकता है ना फोटोज़, और जितना उसको परमिशन होगी यूट्यूब पे दिखाने की उतना वो परमिशन ज़रूर लेके आएगा। तो फ्रेंड्स ये था इनका वीडियो। बाकी बहुत सारी चीज़ें हैं इस वीडियो में, आपने बहुत लंबा वीडियो जिज्जी का बना है, बहुत सारे पॉइंट्स निकल के आ रहे हैं, लेकिन फिर से वही चीज़ आती है कि इतना सब कुछ बोल के और ये कह रही है कि मैं बसाना चाहती हूँ, घर बसाना चाहती हूँ। जो घर बसाता है वो माफ़ी माँगता है। तुम्हारी पूरी वीडियो में कहीं ना कहीं तुमने कोई माफ़ी नहीं मांगी है, कुछ तुम्हारे चेहरे पे वो गिल्ट नहीं दिखा है। फिर से तुमने उन लेडीज़ को गलत बोला, उस बच्चे को लिए गलत तुम्हारी थॉट प्रोसेस दिखा है, स्पेशली जो एक सीनियर सिटीजन है दादी, तुमने फिर से शर्तें रख दी, उसी के घर में तुम्हें रहना भी है और उसी से इंटरफेरेंस नहीं करना है, तुमने साफ साफ बोल दिया है। और फिर से बहुत चीज़ें उठाई गई हैं कि यूट्यूब में रोना दिखाते हैं, वहाँ वहाँ पे एक्चुअली में कोई नहीं रोया है, यूट्यूब पे तो ड्रामे करते हैं, डबल फेस हैं, है ना। जब एक लड़की घर बसाने जा रही तो एक्सेप्ट क्यों नहीं कर रहे हैं, बच्चे के नाम से व्यूज़ चाहिए, फोटो वायरल कर देंगे। इन्होंने बहुत सारी कल चीज़ें बकवास करी है जिसमें कहीं तक बिल्कुल सच्चाई नहीं है। फिर से एलिगेशंस लगाए गए कि आपकी फैमिली ने सेवेंथ मंथ में मायके नहीं छोड़ा, और बहुत सारी चीज़ें बोली गई थी कि साथ में आ, वीडियो भी बन जाएगी, मतलब सिस्टर ने बोला था कि तेरी विदाई करेंगे, इसकी विदाई तो तेरी विदाई भी करनी पड़ेगी। और आपकी मदर ने मेरी बहन को बोला कि खुद बच्चा होता तो नज़र लगा देगी, इसका खुद का बच्चा नहीं होता तो नज़र लगा देगी। तो कुछ इस तरह की चीज़ें जो पुरानी ही चीज़ें हैं कि वही जैसे बोला गया था कि पिच्छों से लाई, ये सब चीज़ें फिर से जिज्जी ने उठाई है। और इन चीज़ों को उठा के क्या आप घर बसाना चाहती हो जिज्जी? ये तो कहते हैं ना, और आग लगा दिया आपने, आग लगा देंगे, आग लगा देंगे, वही कुछ हुआ है। बाकी यस, इनके टरू वाले जिज्जी यही कह रहे हैं सब बार बार कि भाई इतना सब कुछ बोल के तुम घर बसाना चाहती हो, how is this possible. तो दोस्तों, और फिर रात को किया जाता है अंकुश को बर्थडे विश। तो कहीं ना कहीं जिज्जी अपने प्लान में है सक्सेसफुल हो रही हैं कि मैं घर जाने का बोलूँगी, पायल पहनकर आऊँगी, बर्थडे विश मतलब अपनी तरफ से, ताकि मैं देखो कितनी बदल गई हूँ और सोशल मीडिया पे आके जहर भी उगल रही हैं। ये कौन सा बदली हो जिज्जी, तुम कुछ ना बदली हो, है। तो फ्रेंड्स ये था मेरा आज का वीडियो, I hope आपको अच्छा लगा होगा। बाकी <clears throat> जिसको अच्छा लगा है प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Birthday wishes सोशल मीडिया पे पूरी फैमिली को गंदा बोलो, हर चीज़ घुसे मतलब बार बार लेकर आओ और एक्सपेक्ट किया जा रहा है उन्हीं के घर में जाके रहो ऊपर। हाँ वाह भाई वाह जिज्जी, वाह भाई वाह, खेल गई जिज्जी। तो फ्रेंड्स आपको क्या लगता है जिज्जी खेल रही हैं? जिज्जी ने वही अपना वो बार बार जहर दिया है, जहर निकाला है, हर स्टेटमेंट पे जहर निकाला है। मतलब बहुत ही कल की जो वीडियो और कमाई जिज्जी कितने डॉलर बने होंगे तुम्हारे कल की वीडियो से? हम्म, बड़कन्नी को तो कोई देखने ही नहीं जा रहा जिज्जी। जिज्जी की सारी जो सारी लाइमलाइट है ना वो यहीं पे है, छुटकन्नी जिज्जी पे, कि और आगे क्या प्रपंच क्या नाटक करने वाली है। इमोशंस, फादर के इमोशंस के साथ खेला इन्होंने और अभी भी खेलती जा रही है, खेलती जा रही है। यही इनका असली रूप था कि मैं डाइवोर्स भी नहीं लूँगी, ठीक है, और मुझे चाहिए एलिमनी। इन्होंने साफ साफ बोल दिया मेंटेनेंस दो साल तक मैंने उसको पाला है और इसमें मैं प्राउड भी फील करती हूँ। मैं कहीं घूमने भी नहीं गई, मैंने टाइम दिया, घूमने नहीं गई। तुम तो भैया गोवा भी गई थी। कल मेरी एक सब्सक्राइबर ने बोला ये गोवा भी तो गई थी, फिर मुझे याद आया गोवा, मुंबई, चंडीगढ़, हर जगह घूम रही थी, कानपुर, उत्तराखंड, छोटे से बच्चे को लेके, है ना। हमें याद है जिज्जी, इतनी गंदी गर्मी थी मुंबई में, गर्मी सर्दी गर्मी सर्दी, तुम ये कर रही थी। तो यहाँ पे बड़ी बड़ी बातें मत करो, जो नए आ रहे हैं सब्सक्राइबर वो पागल बन सकते हैं, जो लोग आपको शुरू से देख रहे हैं वो पागल नहीं बनेंगे। खैर हम लोग वेट कर रहे हैं अब अंकुश का रिप्लाई क्या आएगा दोस्तों। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू सो मच. और जाने से पहले लाइक ज़रूर करके जाना आप लोग। Bye bye.